नमस्कार मित्रों, जय माता दी। माता रानी की कृपा से फिर से एक नई वीडियो में आप सभी का स्वागत करते हैं। आज की वीडियो तुला राशि वाले जातकों के लिए बेहद खास और बेहद इंपॉर्टेंट होने वाली है। आज के दिन का क्या रहने वाले आपका भाग्यशाली रंग और क्या रहेंगे आपका भाग्यशाली अंक और आज का दिनचर्या कैसे रहने वाले हैं और आज के दिन आपको किस तरह का कार्य करना है, इस वीडियो में आपको पूरी जानकारी मिलेगी। इस वीडियो को पूरे अंत तक देखें और वीडियो का कोई भी पार्ट पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें और नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करें जय माता दी। और अभी तक आप हमारे चैनल में नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें। आज पारिवारिक जिम्मेदारियों में से घर के सदस्यों में से बांटकर कुछ समय स्वयं ही के लिए भी व्यतीत करें। किसी भी विशिष्ट व्यक्ति से मुलाकात आपके व्यक्तित्व में भी सकारात्मक परिवर्तन लाएगी। और कुछ समय से धार्मिक और आध्यात्मिक गतिविधियों में भी व्यतीत होने वाले हैं। अभी आपको अपनी मेहनत के अनुरूप उचित परिणाम भी हासिल नहीं होंगे। संतान से भी संबंधित कोई भी उम्मीद पूरी ना होने से मन में कुछ उदास भी रह सकती है। आज निवेश अथवा बैंक से भी संबंधित कामों में बहुत अधिक सावधानी पूर्वक करें। अगर आपने कोई भी किसी भी नए काम संबंधी योजना बनाई है तो आज उन पर किसी भी प्रकार की कार्रवाई ना करें, क्योंकि व्यक्तिगत कार्यों में कामों की वजह से आप व्यक्ति व्यवसाय में अधिक ध्यान नहीं दे पाएंगे। नौकरी पैसा लोगों पर विदेश जाने का संबंधी शुभ अवसर भी बन रहे हैं। पारिवारिक जीवन में से सुख में रहेंगे और पति पत्नी के बीच में खट्टी मीठी भी नोकझोंक रह सकती है। घर की किसी सदस्य के स्वास्थ्य को लेकर कुछ चिंता भी रहने वाली है। इस समय अपने स्वास्थ्य के प्रति सावधानी रखना अति आवश्यकता होगी। और आज का आपका आपको आपका भाग्यशाली रंग रहने वाले हैं पीला। और आज का आपका भाग्यशाली अंक रहने वाले हैं दो। पैसों से संबंधित हुए व्यवहार आपके लिए फायदेमंद जरूर रहेंगे, लेकिन व्यक्ति के परख करके ही आगे बढ़ें। सरकारी काम आसानी से पूरे होंगे। आपसे उम्र में बड़े व्यक्ति द्वारा आपको उचित मार्गदर्शन भी प्राप्त होंगे, जिसके कारण जीवन में से कई सारी समस्या भी समाधान आपके लिए मिल सकते हैं। व्यवहार व्यापार से निवेश किया गया पैसा आपको तुरंत ही फायदा भी दिलाएंगे। जिन बातों के लिए पा-, पार्टनर द्वारा सुधारने के अपेक्षित है उन बा-, बातों को खुलकर चर्चा करने की आवश्यकता होगी। सेहत को भी ठीक रखने के लिए आपकी क्षमता को अधिक पैसा होने का खर्च करने की भी आशंका बन रही है। और आज अनपेक्षित रूप से भी धन की अटकाव पे स्थिति भी दुखी कर सकती है। लापरवाही से काम बिगाड़ लेने से भी खतरा हो सकते हैं। आलस की भी अधिकता भी रह सकती है। गणेश भगवान को सिंदूर चढ़ाएं। ऑनलाइन के काम करने वालों की व्यवस्था अधिक रह सकती है। गारमेंट के डिजाइनरों के लिए भी समय कृपालु भी रह सकती है। आंखों की अत्यधिक दबाव से बचाएं और शनिदेव के लोहे के बर्तन में काले तिल का तेल का दीपक करें। और आज जो जैसा चल रहा है चलने दीजिए। उठा पटक के और हानि उठानी पड़ सकती है। और निकट के संबंधों में से गहरी दृष्टि भी रखिए, मन में विचलित होने से बचाए। और पारिवारिक और महिला में से रसदार मिठाई भेंट करें। और आज आर्किटेक्टों के लिए भी अनुकूलता रह सकती है। हार्ट सर्जनों के लिए कुछ अधिक भागादौड़ी भी रह सकती है। मांसपेशियों में भी कुछ सिंचाई भी रह सकती है। और बृहस्पति मंत्र का जाप करेंगे तो सारी सिंचाई भी दूर हो जाएंगे। महिला डॉक्टरों के लिए अधिक अनुकूलता भी रह सकती है। और मेडिकल इलाज करवाने वाले को भी छुट्टी मिल सकती है। पहनावे से संबंधित खास ध्यान रखें। और चींटियों को भोजन दें। डिजाइनरों के लिए नवसृजन में से अवसर भी मिल सकते हैं। गृहिणियों के लिए भी आनंद का भी अवसर भी आ सकते हैं। असमंज की स्थिति भी और समाप्त भी हो सकती है। तुलसी जी के पौधे में जल चढ़ाएं। नॉन फील्ड पोस्टिंग वालों महिला और सरकारी अधिकारियों के लिए कुछ खिंचातानी भी भरा तनाव भी रह सकते हैं। जीवन साथी का भी कुछ व्यवहार कुछ हटकर भी रह सकते हैं। मानसिक उचार चटन भी रह सकते हैं। पितरों के में पारंपरिक भोग लगाएं। और आज के दिन संतान पक्ष संबंधी विशेष बात को संभव हो सकते हैं। ननिहाल में कोई खास संदेश भी मिल सकते हैं। और गरिष्ठ भोजन से बचने की भी जरूरत होगी। और आज सुंदरकांड के मंगलाचरण का पाठ करें। खाद्य पदार्थों के व्यापारियों के लिए भागादौड़ी की अधिकता भी रह सकती है। काश्तकारों की फसल भी उपयुक्त पाने में भी जोड़ आ सकते हैं। और गुद्दी में से कुछ इच्छा भी रह सकती है। भैरव बाबा को सिंदूर चढ़ाएं व सरसों के तेल का दीपक करें। और आज के दिन आर्थिक लिहाज से समय श्रेष्ठ है। किसी भी आध्यात्मिक प्रवृत्ति के व्यक्ति से सानिध्य में राहत आपको मानसिक शांति प्रदान करने वाले हैं। संतान के करियर संबंधी कोई भी सूचना मिलने से घर में उत्साह भरा वातावरण भी रहेंगे और परंतु आपके ऊपर जिम्मेदारियों का भी बदलाव बढ़ेंगे। आज कहीं भी पैसा ना लगाएं क्योंकि इसके लिए आपको अनुकूल नहीं है। किसी भी साथ वाद विवाद में ना उलझे, अन्यथा समाज में अपनी छवि खराब हो सकती है। कार्य क्षेत्र में सहकर्मी और अधीनस्थ कर्मचारियों को पूर्ण सहयोग रहने वाले हैं। किसी भी गैरकानूनी काम को करने से बचें, अन्यथा बुरी तरह से फंस सकते हैं। नौकरी पेशा व्यक्तियों को भी ऑफिस में से और कार्य प्रणाली में सकारात्मक बदलाव आएंगे। आपको कहीं ना कहीं पारिवारिक जीवन में से तालमेल बना के रखने से दिक्कत भी आ सकते हैं। बेहतर होगा कि शांतिपूर्ण तरीके से परिस्थितियों को सुलझाने का भी कोशिश करें। नकारात्मक विचार उठने से तनाव, डिप्रेशन जैसी भी स्थिति भी रहने वाली है। मेडिटेशन करें तथा कुछ समय से प्रकृति के लिए साथ में व्यतीत करने के लिए जरूरत होगी। और आज कुछ बातों से संयम बरतने के लिए अत्यंत ही आवश्यकता होगी। आपकी आज कोई भी मेहनत कल फल देगी, इसलिए तुरंत फल की अपेक्षा रखना आपके लिए भी निराशा का भी कारण हो सकते हैं। कुछ विषयों में आप अधिक सोच विचार करके ही आगे बढ़ेंगे और जिसकी वजह से आपके निर्णय शत प्रतिशत आपके लिए भी सही साबित होने वाले हैं। जिन लोगों के लिए नए सिरे में नौकरी करना शुरू की है उनको आर्थिक प्रगति देखने के लिए अधिक ल, लम लेने लोन लेने के लिए आवश्यकता होगी। आपके द्वारा दिए गए प्रपोजल को सकारात्मक तरीके से और लिया गया जाएंगे, लेकिन जवाब आने का भी अधिक देर भी लग सकते हैं। पीठ का और कमर दर्द का भी त-, कारण तकलीफ भी आज हो सकती है। और आज आपने कर्म में से प्रस्ताव में विश्वास रखना महत्वपूर्ण कार्य को पूरा करने में सक्षम रहेंगे। और आज आपको आत्मविश्वास शांतिपूर्ण महसूस करने वाले हैं। युवा वर्ग अपने करियर के प्रति पूरी तरह से एकाग्रचित रहेंगे, सफल भी होंगे। कभी कभी गुस्से व जिद में से नकारात्मक बातों की वजह से दिनचर्या अस्त व्यस्त भी हो सकती है। लापरवाही की वजह से खर्चों में कुछ वृद्धि भी हो सकती है। आप कोर्ट केस से संबंधित मामलों में किसी भी प्रकार की भी वजह से खर्चों में वृद्धि भी हो सकती है। कोर्ट केस संबंधी मामलों में किसी भी प्रकार के समाधान मिलने से उम्मीद नहीं है। व्यवसाय में कोई भी नया प्रयोग करना लाभदायक रहने वाले, परंतु अभी भी की गई मेहनत में परिणाम निकट भविष्य में सफलतादायक रहने वाले हैं। विरोधियों की गतिविधियों पर भी किसी नजर रखें। आप पैसा उधार देने से पहले उसकी वापसी सुनिश्चित अवश्य कर लें। और विपरीत परिस्थितियों में जीवन साथी तथा परिवारजनों के लिए पूर्ण सहयोग रहने वाले हैं। और दोस्तों के साथ परिवार में से गेट टुगेदर सबको प्रशंसा भी तथा नई ऊर्जा भी प्रदान करने वाली है। वर्तमान मौसम में बदलाव की वजह से शरीर में कुछ दर्द और हल्के फुल्के बुखार जैसी स्थिति भी हो सकती है। इस समय अपने स्वास्थ्य पर भी ध्यान देने की जरूरत होगी। आज आप अपने भावना में से अधिक प्रभाव दिख सकते हैं। हर विषय में अधिक सोच विचार करने से कारण किसी भी निर्णय पर बहुत पहुंच पाना आपके लिए भी अधिक होगा। अब मैं तो भूतकाल में से लिए हुए निर्णय की वजह से आज फिर से एक बार अवस्था की महसूस हो सकती है। व्यापारिक और एक से अधिक काम को ध्यान देने की वजह से नुकसान का भी सामना भी करना पड़ सकते हैं। प्रिय व्यक्ति से दूर रहना आपके लिए निराशा का भी कारण होने वाले हैं। बदलते वातावरण का भी असर आपकी सेहत पर भी आज दिख सकते हैं। और आज के दिन कोई महत्वपूर्ण उपलब्धियां भी आपका इंतजार कर रही है। विशेष वो पर्व महिलाओं के लिए अनुकूल है। अपने कार्यों के प्रति सजगता रखें और सफलता प्रदान करेगी। विद्यार्थियों को किसी इंटरव्यू में प्रतियोगिता की सफलता मिलने का योग है। कभी-कभी आपका छोटी-छोटी बातों का भी खींच जाना आपके लिए वातावरण अव्यवस्थित में करेंगे। बेहतर होगा कि फालतू की गतिविधियों में अपना ध्यान ना लगाएं। अनावश्यक बढ़ते खर्चों पर भी असर आपके सुकून और नींद पर भी पड़ सकते हैं। आसपास के व्यापारियों के लिए साथ में चल रहे प्रतिस्पर्धा में कोई उपलब्धियां भी मिल सकती है, जिसके आपका आत्मविश्वास भी बढ़ेंगे। कोई भी महत्वपूर्ण ऑर्डर भी डील मिलने की भी उम्मीद है। ऑफिस में माहौल भी शांतिपूर्ण तरीके से रहने वाले हैं। पति पत्नी के बीच में चलती गलतफहमी भी दूर होंगे। साथ ही धार्मिक और आध्यात्मिक स्थल पर भी।